मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। यह संपूर्ण राशिफल है गुरुवार यानी कि 5 अगस्त 2021 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2078 श्रावण मास कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि। द्वादशी तिथि आज दिन के तीन बजकर छप्पन मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद फिर त्रयोदशी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज रहने वाला है आर्द्रा, जो कि अहोरात्रि तक रहेगा। व्रत त्योहार में आज है प्रदोष व्रत। मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना है, एक एक मुहूर्त के बारे में जानना है, तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप आज का पंचांग विस्तारपूर्वक जान सकते हैं, एक एक मुहूर्त के बारे में जान सकते हैं। आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में हम जानने वाले हैं कुल 12 राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशाशूल, शुभ खाद्य, राशि अनुसार कौन सा खाद्य पदार्थ शुभ रहेगा, राशि अनुसार कौन सा रंग आपके लिए शुभ रहेगा और राशि अनुसार कौन सा अंक आपके लिए शुभ रहने वाला है, यानी कि आपके लिए आज का लकी नंबर क्या रहने वाला है। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण राशिफल का लाभ मिल पाए। राशिफल का वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। मित्रों आज के 12 राशि का राशिफल आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए एक नजर डालते हैं आज के ग्रहों की स्थिति पर, क्योंकि ग्रहों की स्थिति पर ही पूरा का पूरा राशिफल निर्भर करता है। आज राहु वृष राशि में, चंद्रमा मिथुन राशि में, बुध सूर्य दोनों एक साथ कर्क राशि में, शुक्र मंगल के साथ सिंह राशि में, केतु वृश्चिक राशि में, शनि मकर राशि में, गुरु कुंभ राशि में विराजित है। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिला हाल आज के राशिफल में हम जानेंगे। मेष राशि में चंद्रमा आज 11वें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप परिवार की कलह सुधारने में आज आपको सफलता मिलेगी। पुराने विवाद और परेशानियां आज खत्म हो सकते हैं। सोचे हुए काम पूरे होंगे आपके। किस्मत का साथ भी मिलेगा। कुछ लोगों के साथ आपके मनमुटाव हो सकते हैं, जिसके कारण आप चिंतित भी रहेंगे। आज अपने वाहन को सावधानी पूर्वक और नियंत्रण में चलाएं। दुर्घटना के योग बन रहे हैं तो आपको थोड़ा संभल कर रहना होगा। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज व्यापार के मामले में कोई भी फैसला जल्दबाजी में ना लें। आज आपके ज़्यादातर शौक पूरे होंगे। खरीदारी के योग आपके लिए बन रहे हैं, जिसके कारण आपका खर्च भी बढ़ेगा। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों की मेहनत सफल रहेगी, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपके स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव आ सकता है। थकान और आलस भी बना रहेगा। मन में थोड़ी चिड़चिड़ापन भी रह सकती है। आज प्रेम संबंध की बात करें तो आज जीवन साथी से कोई उपहार आपको मिल सकता है। आपके प्रेम संबंध मजबूत होंगे। पति पत्नी के बीच अच्छी समझ भी बनी रहेगी। आज के दिन बेसन से बनी हुई चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ऑरेंज कलर, लकी नंबर 1 रहने वाला है। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज 12वें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपका मन सामाजिक कार्यों में लगा रहेगा। परिवारजनों का स्नेह आप पर बना रहेगा। लंबी यात्रा के योग बन सकते हैं और यात्रा आपकी शुभ रहने वाली है। कार्य क्षेत्र में आपके अधिकारी आपसे प्रसन्न रहेंगे। रुके हुए फंसे हुए कार्य आपके पूरे हो सकते हैं। वाणी पर अपने नियंत्रण रखें, ज़्यादा आत्मविश्वास में तो बिल्कुल भी ना पड़ें, काम इससे आपके बिगड़ सकते हैं। आज आपको अपनी बातें किसी से शेयर करने का मन करेगा, लेकिन बातें शेयर करने के लिए व्यक्ति का चुनाव बहुत ही सोच समझ कर करें। व्यापार और धन की बात करें, पैसे कमाने के नए मौके आपको मिलेंगे, साथ ही खर्च की अधिकता भी रहेगी। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों को सफलता प्राप्त करने के लिए ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन जो विद्यार्थी मेहनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ति भी जरूर होगी। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य के मामले में आज सावधानी बरतें। मौसमी बीमारियां आपको परेशान कर सकती है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आपके जीवन साथी का रवैया आपको परेशान कर सकता है। शादीशुदा लोगों को आज सावधान रहने की जरूरत है। आज के दिन दही खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, लकी नंबर आज का नौ रहने वाला है। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा आज प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको आपके भाइयों और मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। काम धंधा बढ़ाने के लिए जो भी मेहनत आपने अपने पिछले दिनों में किया होगा उसका फल आपको अब मिलेगा। आपके सोचे हुए कार्य पूरे हो सकते हैं। अपने आक्रामक रवैये की वजह से आप परेशान भी रह सकते हैं। आज किसी से कर्ज बिल्कुल भी ना लें। नौकरी करने वाले जातकों के सीनियर अधिकारियों से आज संबंध बिगड़ सकते हैं, तो इसमें सावधानी जरूर बरतें। व्यापार और धन की बात करें तो आपकी आय में बढ़ोतरी होगी। व्यापारियों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आज कहीं निवेश करना आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो सकता है, लेकिन निवेश सोच समझ कर ही करें। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए सफलता के योग बन रहे हैं। मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको गैस और एसिडिटी का सामना करना पड़ सकता है, तो अपने भोजन पर ध्यान दें और परहेज भी करें। प्रेम संबंध की बात करें, जीवन साथी से सम्मान आपको मिल सकता है। दाम्पत्य जीवन आपका मधुर रहेगा और विवाहित प्रेमियों के लिए भी आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आज के दिन अगर अरहर की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग, लकी नंबर आज का पाँच रहेगा। बात करें कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा आज दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको नज़दीकी दोस्तों और प्रेमीजनों से मदद मिल सकती है। किसी अनुभवी लोग की सलाह लेंगे तो आपके समस्या का समाधान भी हो सकता है। आज आपको आपकी उत्सुकता कई नई चीज़ें सिखा सकती है। आज आपको छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा भी आ सकता है, तो अपने गुस्से पर नियंत्रण रखें। आत्मविश्वास से आज परिपूर्ण रहेंगे, परंतु आय में कमी और खर्चों में अधिकता से चिंतित भी रहेंगे। अपनी काबिलियत पर भरोसा रखें, सब ठीक हो जाएगा। समाज में आपको मान सम्मान की प्राप्ति भी होगी। व्यापार और धन की बात करें तो आज व्यापार करने वाले जातकों की आय में कमी आ सकती है। व्यापारी जन अपने फैसले जल्दबाजी में ना लें, आपकी खर्च भी आज बढ़ेगी। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज का दिन पढ़ाई में मन लगेगा और उनको सफलता भी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें, थकान हो सकती है, नींद में कमी आ सकती है, पुराने रोग आपको परेशान आज कर सकते हैं। प्रेम संबंध की बात करें, दाम्पत्य जीवन की खुशियां बढ़ सकती है। प्रेमियों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। अनुकूल नतीजे मिलने के योग भी बन रहे हैं। और विवाहित जातकों के लिए आज विवाह के प्रस्ताव भी आ सकते हैं। आज के दिन अगर लोहे के बर्तन में खाना पकाएंगे, खाना खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, लकी नंबर आज का आठ रहने वाला है। बात करेंगे सिंह राशि की।
सिंह राशि में चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज जीवन का कोई भी बड़ा फैसला लेने से बचें। अगर जरूरी हो तो कुछ लोगों से मिलकर ही सलाह करके ही फैसला लें। कामकाज में आपको सफलता मिलेगी। कोई पुराना दोस्त आपको आज मिल सकता है। आपके संतान को कष्ट भी हो सकता है, तो उसका ध्यान रखें। किसी मित्र से आपकी आज अनबन हो सकती है, तो अपनी वाणी पे नियंत्रण भी रखें। परिवार के साथ किसी धार्मिक यात्रा पर जाने के योग आज बन सकते हैं। भगवान के प्रति आपकी आस्था भी बढ़ेगी। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो किसी प्रियजन की मदद से आपके व्यापार में वृद्धि हो सकती है। माता पिता से भी आर्थिक सहयोग आपको मिल सकता है। आज कहीं अगर आप निवेश करेंगे तो फायदे में रहेंगे। व्यापार में नए अनुबंध हो सकते हैं। कुल मिलाकर आपका आर्थिक पक्ष आज बेहतर रहेगा। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन पढ़ाई को लेकर थोड़ी चिंता और निराशा रह सकती है, लेकिन आपको चिंता और निराशा से निकलकर अपनी पढ़ाई में मेहनत करना होगा, सफलता तभी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो गले या मुंह से संबंधित कुछ परेशानियां रह सकती है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। जीवन साथी आज आपके कई तरह की इच्छाओं की पूर्ति करेंगे। वैवाहिक जीवन में समरसता आपकी बनी रहेगी। आज के दिन अगर चने की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग light yellow colour, lucky number आज का दो रहेगा। बात करेंगे कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा आज चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको कुछ फंसे हुए कार्यों को निपटाने में सफलता की प्राप्ति होगी। आज आपके लिए अच्छा दिन है। बहुत सारे कार्यों को खत्म करने में आप सफलता प्राप्त कर पाएंगे। अपने काम को लेकर संकोच में नहीं रहेंगे तो आपको फायदा होगा। आज हो सकता है आपको अपना प्रभाव जमाने के लिए कहीं पर झूठ भी बोलना पड़े। आज आप अपने बच्चों की पढ़ाई में रुचि ले सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो आज कहीं भी धन निवेश करने से बचें, इसमें आपको हानि हो सकती है। आज आपके पैसे ज़्यादा खर्च हो सकते हैं। लापरवाही और संकोच में ना पड़ें, इससे आपको कैरियर में हानि होगी। अपने व्यापार में योजनाबद्ध तरीके से आगे बढ़ेंगे तो आपको फायदा होगा। विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अनुकूल रहने वाला है। मेहनत आपको ज़्यादा करना पड़ सकता है, मेहनत करेंगे तो सफलता भी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको सिर में दर्द रह सकता है, साथ ही कफ का सामना भी आपको करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। ठंडी चीज़ें खाने से बिल्कुल बचें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपका वैवाहिक जीवन सुखमय रहेगा, लेकिन जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। अविवाहित लोगों को भी प्रेम संबंध में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं, तो प्यार के इजहार करने के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आज के दिन बेसन से बनी हुई चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग light yellow colour, lucky number आज का चार रहेगा। बात करेंगे अब तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा आज पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप निजी और कामकाजी जीवन में कुछ अच्छे बदलाव के संकेत आपको मिल सकते हैं। नौकरी और कारोबार में आपको अपने व्यवहार को और भी अच्छा करने की जरूरत है। अचानक से कहीं यात्रा पर जाने के योग बन सकते हैं। कामकाज में सफलता मिल सकती है। ऑफिस में या फील्ड में आपको ज़्यादा समय देना पड़ सकता है। आज कुछ नकारात्मक सोच आ सकती है, तो नकारात्मक सोचों से बचें, इससे आपके काम बाधित हो सकते हैं।
व्यापार और धन की बात करें तो भौतिक सुख सुविधा वाली चीज़ों में बढ़ोतरी होगी, व्यापार में मुनाफा होगा, साथ ही नौकरी के लिए भी अनुकूल स्थिति आपकी बनी रहेगी। अपने व्यापार में वृद्धि आप कर पाएंगे। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों को आज ज़्यादा समय पढ़ाई में देना चाहिए, ज़्यादा मेहनत करना पड़ सकता है आपको, मेहनत करेंगे तो सफलता की प्राप्ति भी होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव के योग देखने को मिलेंगे, लेकिन भोजन संबंधी अगर किसी जात को कुछ दिक्कत है तो वो खत्म भी होंगे। प्रेम संबंध की बात करें प्रेम संबंध में उतार चढ़ाव आ सकते हैं। जीवन साथी की मदद और प्यार आपको मिलेगा, लेकिन जीवन साथी से वाद विवाद में बिल्कुल भी ना पड़ें, लड़ाई झगड़े भी आपके हो सकते हैं। आज के दिन चने की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग, लकी नंबर आज का छः रहने वाला है। बात करेंगे अब वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज अगर आप कोई कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। दूसरों की मदद करेंगे तो उसका फायदा आपको भी कहीं ना कहीं मिलेगा। कुछ क्षेत्रों में नई शुरुआत हो सकती है। किसी प्रकार के धार्मिक कार्य करने के योग बन रहे हैं। परिवार की सुख सुविधाओं का विस्तार संभव है। संतान की तरफ से थोड़ी चिंता आपको रह सकती है, खास करके संतान की गतिविधियों से। वाद विवाद हो सकते हैं, तो किसी से ऐसी स्थिति ना आने दें, विवादों से बचें। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में नया कार्य आरंभ कर सकते हैं आप, लेकिन नया कार्य आरंभ करने से पहले वीडियो के अंत में जरूर जानें आज का शुभ समय क्या है। शुभ समय में ही नया कार्य आरंभ करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पर हो। निवेश करने में आज आप अचानक से फैसले ले सकते हैं। पैसे के लेन देन में आपको किसी के झूठ के कारण आज नुकसान हो सकता है। कोई अटका हुआ फंसा हुआ धन आपको प्राप्त हो सकता है। व्यापारिक यात्रा के योग भी बन सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता की प्राप्ति आपको निश्चित तौर पर होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहने वाला है। सुबह सुबह अंकुरित अनाज खाएं, इससे आपका पेट साफ रहेगा और आप स्वस्थ भी रहेंगे। प्रेम संबंध की बात करें तो जीवन साथी का सहयोग आपको प्राप्त होगा। जीवन साथी आपके भावनाओं का सम्मान भी करेंगे। आज आज के दिन चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग फिरोजी रंग, लकी नंबर आज का तीन रहने वाला है। बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा आज सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप घर परिवार की स्थिति में सुधार लाने के आपके विचारों को आज समर्थन मिल सकता है। आपके रोजमर्रा के काम भी पूरे हो सकते हैं। तनाव से बाहर निकलने में आपको मदद मिल सकती है। आज आप दूसरों की मदद करेंगे। कुछ पुराने मामले आपके आज सुलझ सकते हैं। कुछ लोग आपकी भावनाओं से खेल भी सकते हैं, तो ऐसे लोगों से सावधान जरूर रहें। संतान के सुख में वृद्धि होगी। मित्रों का सहयोग आपको मिलेगा। बिना वजह वाले विवादों से बचें। दिन भर में आपको कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति आज हो सकती है। कार्य क्षेत्र में आपका वर्चस्व बना रहेगा। दिन भर खुश रहेंगे और आप प्रसन्न भी रहेंगे। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापार में आज आपकी व्यस्तता बनी रहेगी। आर्थिक स्थिति आपकी बेहतर होगी। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के अच्छा रहने वाला है। कम मेहनत में ज़्यादा सफलता की प्राप्ति आपको हो सकती है, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो पुराने रोग खत्म हो सकते हैं। स्वास्थ्य में सुधार होगा। दाएं हाथ या शरीर के किसी भी दाएं अंग में आज चोट लग सकती है, तो संभल कर रहें। प्रेम संबंध की बात करें, दाम्पत्य जीवन सुख में रहेगा। घर में खुशी का माहौल बना रहेगा।
आज के दिन उड़द की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, लकी नंबर आज का चार रहने वाला है। बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा आज आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी सामाजिक महत्व के कार्यों में व्यस्तता बनी रहेगी। आज किसी अनचाहे व्यक्ति से आपकी मुलाकात संभव है, जिसके कारण आपका मूड खराब रह सकता है। खान पान में आपकी रुचि बढ़ेगी। आपको सलाह दी जाती है कि आज किसी भी मामले को हल्के में ना लें। कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी और लोग आपसे खुश भी रहेंगे। व्यापार और धन की बात करें तो नौकरी और कार्य क्षेत्र में बदलाव हो सकता है। आय के साधनों में बढ़ोतरी होगी, खर्च भी आपका बढ़ेगा। बिजनेस पार्टनर की मदद से व्यापार में आपको लाभ होगा। मकान या भूमि संबंधित कार्यों में थोड़ी चिंता आपकी रह सकती है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज की मेहनत भरा रह सकता है। ज़्यादा मेहनत का आपको कम फल प्राप्त हो सकता है, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज के थकान और आलस्य से परेशान रह सकते हैं। अपने आप को कम समय दे पाएंगे। अपने माता के स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें प्रेम प्रस्ताव आपके विफल हो सकते हैं। विवाद होने की संभावना बन रही है, तो प्यार के इजहार करने से आज बचें। आज के दिन दही खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग हरा रंग, लकी नंबर आज का छः रहेगा। बात करें kumb राशि की। kumb राशि में चंद्रमा आज नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी योजनाएं सफल हो सकती है। दिन भर आप व्यस्त रहेंगे। आज अपना काम आप पूरी एकाग्रता के साथ कर पाएंगे। दोस्तों की तरफ से कुछ अच्छी खबर मिल सकती है आपको। संतान से सुख मिलेगा। पारिवारिक मामले में थोड़ी उलझन बढ़ सकती है। धैर्य में कमी भी आ सकती है। कार्य क्षेत्र में आपकी स्थिति में सुधार संभव है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापार में निवेश से धन हानि की संभावना बन रही है, तो अगर निवेश करना हो तो सलाह विचार करके ही करें। अचानक से धन लाभ की संभावना भी बन रही है, साथ ही आपके खर्च भी बढ़ेंगे। तो व्यापार और धन में मिला जुला असर रहने वाला है आज। विद्यार्थी की बात करें तो आज विद्यार्थियों के आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी, जिससे लक्ष्य को प्राप्त करने में आपको आसानी होगी। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य आपका ठीक ठाक रहेगा, लेकिन अपने पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें, उनका स्वास्थ्य थोड़ा डगमगा सकता है। प्रेम संबंध की बात करें तो अविवाहित लोगों को प्रेम संबंध में सचेत रहने की जरूरत है। आपके प्रेम संबंध उजागर हो सकते हैं, साथ ही आपके पार्टनर का मूड खराब रह सकता है आज। जीवन साथी से हल्की नोकझोंक की संभावना बन रही है, बाद में लेकिन सब कुछ ठीक भी हो जाएगा। आज के गेहूं से बनी हुई चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग light yellow colour, lucky number आज का तीन रहेगा। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा आज दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज किसी पर ज़्यादा भरोसा करने से बचें। कार्य क्षेत्र में अधिकारी आपसे प्रसन्न रहेंगे, आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। मकान, जमीन जायदाद से संबंधित मामले आपके हाथ सुलझ सकते हैं। नए लोगों से दोस्ती हो सकती है। आज आपकी बोली गई बातों का गलत अर्थ निकाला जा सकता है, तो अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें। जो भी बोलें सोच समझ कर बोलें। कहीं घूमने फिरने के योग बन सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में परिवर्तन की संभावना बन सकती है। कहीं निवेश करना चाहते हैं तो लोगों की सलाह निश्चित तौर पर लें। खर्च में आपके बढ़ोतरी होगी, जिसके कारण आपकी चिंताएं रह सकती है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों की रुचि पढ़ाई में बढ़ेगी, साथ ही इसके परिणाम भी अच्छे होंगे।
स्वास्थ्य की बात करें तो सिर और पेट संबंधी कुछ परेशानी रह सकती है आपको, तो अपने भोजन का ध्यान रखें। कोई पुरानी बीमारी आपको परेशान कर सकती है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपने जीवन साथी के प्रति सकारात्मक विचार रखें, उनकी भावनाओं का सम्मान करें। साथ ही आने वाले दिनों के महत्वपूर्ण कामों की योजनाएं उनके साथ शेयर जरूर करें, इससे आपके संबंध बेहतर होंगे। आज के दिन चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, लकी नंबर दो रहेगा। तो मित्रों ये था आज के बारह राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिकाल रहने वाला है सुबह के नौ बजकर पाँच मिनट से लेकर दस बजकर छियालीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता हाथ लगेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाले दिन के दो बजकर सात मिनट से लेकर तीन बजकर अड़तालीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बिल्कुल बचें, आपको असफलता हाथ लग सकती है। दिशाशूल दक्षिण दिशा में रहने वाले, दक्षिण दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, यहाँ पे आपको नुकसान हो सकता है। शुभ खाद्य आज का जीरा रहने वाला है, जीरे का एक दो दाना खाकर भी यात्रा आरंभ करेंगे, किसी नए कार्य को करेंगे तो उसमें आपको सफलता हाथ लगेगी। तो मित्रों ये था आज का संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहना Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।